कौन कहता है कि हेलिकॉप्टर सिर्फ आसमान में उड़ सकता है उत्तर प्रदेश के आजमगर जिले के रहने वाले एक कार्पेंटर ने हेलिकॉप्टर को जमीन पर दोड़ा कर सब को चोका दिया है जी हां इस कार्पेंटर ने एक ऐसी कार तयार की है जो हेलिकॉप्टर जैस कारपेंचर सल्मान ने बताया कि इसे बनाने में करीब चार महीने का वक लगा और इसमें लगभत 30 लाख रुपे की लागत आई है इसकी बहुत मांग हो रही है उन्होंने इसे अपने गाउं और जिले का नाम रोशन करने के लिए बनाया है वो सरकार और बड़ी कमपनियों से यही चाहते हैं कि वो उनकी मदद करें और उनके सपने को उलान दे सल्मान का सपना है कि भविश्य में वो एक ऐसा हेलिकॉप्टर बनाये जो ही जल, थल और वायू में भी चल सके अब बड़ी कमपनियों से लिए चाहते हैं कि वो हमारी मदद करें जो हमारी सपना है हम अपने सपनों को उडान दे सके सपना हमारी है सर कि भविस में हम एक ऐसा हेलिकाप्टर बनाएं कि जो जल, थल, वायू सब जंगा चलेगी जब भी कारपिंटर सलमान द्वारा बनाई गई सड़क पर दोड़ने वाली हेलिकाप्टर को लोग देखते हैं तो लोगों की भारी भीड जमा हो जाती है अब वो इस गाड़ी को रेंट पर भी देने के लिए तयार है लोगों का कहना है कि इस गाड़ी को वो शादी विवाह में भी यूज कर सकते है उनका ये भी कहना है कि जो लोग हेलिकॉप्टर में नहीं उड़ सकते वो इसके माधियम से उसका एक्सपीरियंस ले सकते हैं वहीं सल्मान की इस क्रियेटिविटी की काफी तारीफे हो रही है और लोग उनका उत्साह बढ़ा रहे हैं फिलारा आपका सड़क पे चलने वाले इस हेलिकॉप्टर के बारे भी क्या कहना है कमेट सेक्षन मिलिक कर जरूर बताए देश और दुनिया की बागी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाए ताकि चै झाले बेल और द में खबडिया गजार झाले बाgenाशन आपकाँ फिलיל को और हो खबरों तुनिया खबर क debाएश्व